हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए 800 मीटर का best workout लेकर आया हूँ, जो इस workout को दोस्तों बॉयज़ और गर्ल्स दोनों फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, आप बहुत सारा मेहनत करते हो, बहुत एक्सरसाइज करते हो, लेकिन आपका running में improvement नहीं होता, क्योंकि दोस्तों आप वीकली schedule फॉलो नहीं करते। इसलिए दोस्तों मैं आज आपके लिए वीकली schedule लेकर आया हूँ, जो इस workout को करने से आपका बहुत ज़्यादा improvement होगा। और अगर दोस्तों आप नए हो तो दोस्तों आपको इस workout करने से पहले आपको 10-15 दिन नॉर्मल एक्सरसाइज करना होगा, जिसमें Warmup exercise हो, एबीसी हो और Stretching हो। इसकी लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, वहाँ से आप इस एक्सरसाइज कर सकते हो। और दोस्तों जो रेगुलर बंदे हो इस workout को जरूर फॉलो करो, आपका बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगा दोस्तों। और इस workout को दोस्तों लगातार आप फॉलो कीजिए और दोस्तों आपका इस workout से दोस्तों सिर्फ दो महीनों में ही आपका बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस बढ़ेगा दोस्तों। और दोस्तों इंपॉर्टेंट टिप्स, दोस्तों ये workout करने से पहले आपको ये पूरा Warmup exercise करना है और बाद में आपको दोस्तों ये workout करना है। और आपका workout खत्म होने के बाद दोस्तों आपको ये जो Stretching exercise है उसको फॉलो करना है दोस्तों। और इससे आपको दोस्तों इंजरी भी नहीं होगी और आपका परफॉर्मेंस भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगा दोस्तों। तो चलो दोस्तों इस workout को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों Warmup exercise और Stretching exercise आपको रोज़ कंपलसरी करना है और उसके वीडियोस दोस्तों आप चैनल पर जाकर देखिए। तो दोस्तों मंडे को हमें मॉर्निंग में सबसे पहले पूरा Warmup exercise करना है और उसके बाद दोस्तों हमें पूरा एबीसी exercise करना है, जिससे दोस्तों आपकी स्पीड बढ़ेगी और उसकी स्टेप बढ़ाने में भी बहुत हेल्प होगी। इसकी भी लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए है, वहाँ से आप कर सकते हो। और दोस्तों जो मैं workout बताता हूँ उसकी वीडियोज़ मैं बना चुका हूँ, वो आप दोस्तों चैनल पर जाकर देखिए। फिर एबीसी exercise करने के बाद दोस्तों हमें Stretching exercise करके छोड़ देना है। फिर इवनिंग में Warmup करके हमें 1200 मीटर की एक लगानी है और उसका स्पेस दोस्तों आप 80 या पचासी परसेंट इफोर्ट से लगाइए। और दोस्तों हमें टाइमिंग नहीं देखना है, सिर्फ रेपिटेशन पूरी लगानी है। और हर एक की कैपेसिटी अलग होती है, आप अपनी कैपेसिटी के हिसाब से लगा सकते हैं। फिर 1200 मीटर एक लगाने के बाद फिर हमें तीन चार तीन या चार मिनट रेस्ट ले सकते हैं और उसके बाद हमें एक हज़ार की दो रेपिटेशन लगाएंगे और उसकी स्पीड आप 80 या 90 परसेंट इफोर्ट से लगाएंगे। और एक रेपिटेशन के बीच हम तीन या चार मिनट रेस्ट लेंगे और फिर Stretching exercise करके छोड़ देंगे। फिर ट्यूसडे का workout, ट्यूसडे में हमें मॉर्निंग में Leg workout करना है, जिसको दोस्तों आपको स्ट्रेंथ की बहुत ज़रूरत है। आपकी जो running करते वक्त जो आपकी लेग भरते हैं उसके लिए दोस्तों हमें Leg workout करना बहुत ज़रूरी है। और Leg workout किस तरह करना है ये आप वीडियो में देख सकते हैं जो चैनल पर है। और फिर Leg workout करने के बाद हमें Stretching exercise करना है। और दोस्तों इवनिंग में हमें जॉगिंग करके Warmup करके फिर हमें 20 मिनट स्लो जॉगिंग करना है और फिर Stretching करके छोड़ देंगे।
वेंसडे को हमें दोस्तों मॉर्निंग में पूरा वार्म अप एक्सरसाइज करने के बाद 20 मिनट स्लो जॉगिंग करना है और उसके बाद दोस्तों हमें एबीसी एक्सरसाइज करना है। 30 मीटर में एबीसी एक्सरसाइज करना है। 30 मीटर में सात या आठ एक्सरसाइज करेंगे और उसकी वीडियोस दोस्तों आप चैनल पर जाके देखिए कैसा करना है। और उसके बाद हम Stretching exersice करके छोड़ देंगे और इवनिंग में हमें दोस्तों रेस्ट लेना है। फिर चलते हैं थर्सडे के workout पर। थर्सडे में दोस्तों हमें बत्तीस सौ मीटर स्पेस रनिंग लगाना है और वो कैसे करना है दोस्तों, आपको 400 मीटर का जो एक चक्कर है उसको दोस्तों हमें एक ही टाइमिंग पर आना है। और ऐसे दोस्तों हमें बत्तीस सौ मीटर हर एक राउंड का स्पेस सेम होना चाहिए। मतलब कि दोस्तों हम समझो आपका उसमें एक चालीस होगा, एक एक पैंतालीस हो सकता है। ऐसे दोस्तों हमें एक ही स्पेस पर लगाना है। समझो दो मिनट में आपका एक राउंड पूरा हो गया, फिर नेक्स्ट राउंड दो मिनट में ही पूरा होना चाहिए, फिर थर्ड राउंड दो मिनट में। ऐसा हमें दोस्तों स्पेस रनिंग करना है और इससे दोस्तों आपकी टाइमिंग भी बहुत अच्छी आएगी। और फिर इसके बाद दोस्तों Stretching करके छोड़ देना है। फिर चलते हैं इवनिंग पर। इवनिंग में दोस्तों Warmup exersice करके हमें कोर एक्सरसाइज करना है और वैसे आपको सिटअप्स लगाना है और बाद में Stretching करके छोड़ देंगे। और दोस्तों कोर एक्सरसाइज की वीडियो जल्दी लेकर आऊँगा, फिर आप कोर एक्सरसाइज की वीडियो इस एक्सरसाइज में ऐड कर सकते हो। फिर फ्राइडे में दोस्तों हमें मॉर्निंग में Hill training करना है और Hill training करने के लिए दोस्तों हमें थोड़ी ऊंचाई की जगह देखनी है, डेढ़ सौ या दो सौ या तीन सौ मीटर तक आप Hill training कर सकते हैं। और इसकी वीडियोस दोस्तों मैंने चैनल पर अपलोड की है, वहाँ से आप इस वीडियो को कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने वीडियोस की लिंक डाली है, वहाँ से आप कर सकते हैं। फिर उसके बाद Stretching करके छोड़ देंगे। फिर जाते हैं इवनिंग में। इवनिंग में दोस्तों हमें Warmup exersice करके एबीसी एक्सरसाइज करना है। हमें ज़्यादा हार्ड करने की ज़रूरत नहीं। इसमें दोस्तों हमें पाँच या छः एक्सरसाइज लगा सकते हैं और उसको दोस्तों हम एक एक्सरसाइज दोस्तों बीस मीटर में करेंगे और एक एक्सरसाइज की दोस्तों हमें दो या तीन सीट लगाएंगे और उसके बाद दोस्तों हमें Stretching exersice करना है और छोड़ देंगे। बस इतना ही workout हमें फ्राइडे में करना है। फिर जाते हैं हम सैटरडे में मॉर्निंग में। दोस्तों सैटरडे मॉर्निंग में Warmup exersice करके दोस्तों हमें 50 मिनट स्लो जॉगिंग करना है, क्योंकि दोस्तों हमें इंड्योरेंस की ज़रूरत होती है, जो आपके स्टेमिना कम पड़ता है उसके लिए दोस्तों हमें, इसलिए हमें दोस्तों स्लो जॉगिंग करना पड़ता है। और फिर दोस्तों हमें Stretching करके छोड़ देंगे।
इवनिंग में हम पूरा रेस्ट लेंगे और संडे को भी रिलैक्स, क्योंकि संडे में रिलैक्स करने के बाद आपको थोड़ी मसल्स में रिकवरी आएगी, इसलिए दोस्तों हमें संडे में रेस्ट लेना है और बाद में आप मंडे से practise कर सकते हो। दोस्तों ये पूरा workout बहुत ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, इससे आपका परफॉर्मेंस ज़रूर बढ़ेगा। इसको आप ज़रूर फॉलो करो और इसको दोस्तों कम से कम दो महीनों तक फॉलो करो, आप आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर लाइक करना और कमेंट करके बताना अच्छी लगी वीडियो। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पर।